दिल्ली की हार के बाद कॉंग्रेस में कल है जोते राद इसने सिंध्या ने कहा पार्टी में नई सोच की जरूरत रेल्वे की बड़ी लापरवाही भोपाल में फुट ओवर ब्रिल्स का हिस्सा गिरा नो लोग घायर MPK मंत्री PC शर्मा के निशाने परबोदी सरकार कहां महंगाई बढ़ी उत्पादन गिरा बेरोज़कारी बढ़ी तमाम डावों के बावदूर मद्र प्रदेश में रेज का वैद उत्खनन रेज माफिया पर कारवा है और ठान की खरीद नहीं होने से किस्सान परिशान जारी है किस्सानो का अंदोलर नमश्कार मैं हूँ शेफाली आप देख रहे हैं दखलनी उस खबरे विस्तार से दिल्ली विधान सवाचुनाव में कॉंग्रेस को मिली करारी हार के बाद कॉंग्रेस की अंद्रूनी कलह सामने आने रगी है वरिष्ट नेता जोतीरा दित्ति सिंध्या ने भी दिल्ली की हार पर सवाल खड़े किये हैं उन्होंने कहा कि पार्टी में नई सोच की जरूरत है कॉंग्रेस की कुछ नेता दिल्ली में बीजेपी को ज्यादा सीठे नहीं मिलने से भले ही जश्नी की मुद्रा में हो लेकिन राश्टे राजधानी दिल्ली में देश की सबसे पुरानी राजनेतिक पार्टी पर अक्तित्व का संकट खड़ा हो गया है बीते दो विधान सबा चुनाओ में पार्टी ने खाता तक नहीं खोला है अब पार्टी के निर्णे उपर सवाल खड़े होने लगे हैं ऐसे में कॉंग्रिस नेता जो 13 दित्य सिंध्या ने पार्टी को नई सोच की जरुवत बताने के साथ ही आज देश के बदलने की बात भी कही है सिंध्या ने कहा कि पार्टी को कारप्रणानी बदलने की सुरत है इसके पूर्व पार्टी की परिष्ट नेतरी और पूर्व राष्ट्पती प्रणव मुखर जी की बेटी समिष्ठा मुखर जी भी पार्टी की हाल पर आलाकमान सहितर राज्य इकाई के नेताओं पर बड़े सवाल खड़े कर चुकी है मुखर जी ने आलाकमान द्वारा नेने लेने में देरी करने और राज्य इकाई में एकता की कमी के गंभीर आरोप लगाये थे इतना ही नहीं पार्टी का हिस्सा होने की वज़ा से उन्होंने हार के लिए खुद भी जिमेदारी लेने की बात कही थी दिल्ली के पिछले दो विधान सभाचुनाव कॉंग्रेस के लिहाथ से बेहत बुरे साबित हुए है साल 2015 और हाल ही में संपन हुए विधान सभाचुनाव में कॉंग्रेस सीट का खाता तक नहीं खुल पाई पार्टी की सुबे में इतनी बुरी हालत कभी नहीं रही है इस बार तो कई वरिष्ट नेताओं ने टिकेट लेने तक से इनकार कर दिया था ऐसे में पार्टी की खस्ता हालत के बाद सवाल खड़े होने लगे हैं बोपाल रेलवे स्टेशन की प्लाटफॉर्म नंबर दो और तीन को चोड़ने वाले फुटोवर ब्रिस का एक हिस्सा नीचे गिर गया जिससे इस हाथसे में नौ लोग खायल हो गए घटा में रेलवे की बड़ी लापरवाही सामने आई है बताया जा रहा है कि ब्रिज के जरजर होने की शिकायत कई लोगों ने अधिकारियों से की थी लेकिन इसे सुधारने के लिए कोई कदम नहीं उठाया गया था भोपाल रेलवे स्टेशन में उस वक्त भगदर मच गई जब जजर फूट ओवर ब्रिज एक काये की हिस्सा नीचे गिर गया बताया जा रहा है कि सिडिया तूडने से ब्रिज गिर गया जिसमें करीब नौ लोग घायल हो गए घटना में रेलवे की बड़ी लापरवाई सामने आ रही है बताया जा रहा है कि ब्रिज के जरजर होने किसी कायत कई लोगों ने अजिकारियों से की थी लेकिन इसे सुधारने के लिए कोई काम नहीं किया गया और अब यह हाथसा हो गया जिस प्लेट फार्म पर बिजगीरा है वहां से ट्रेनों की आवाजा ही बंद कर दी गई है वोपाल रेलवे अजिकारी ने बताय कि रेलवे इस्टेशन पर घटना के तुरंत बाद SDRF की टीम बुला ली गई थी यहां DRM सहित RPF GRP के अधिकारी मौजूद हैं घायलों को पहले रेलवे अस्पताल में भर्ती कराया गया है जिसके बाद उन्हें इलाज के लिए चिरायू हस्पिलल भेज दिया गया है अभी तक 9 लोग बताया गया हैं घायलों हमारे डॉक्टर्स दोनों हमारे रेलवे उस्पिटल में कुछ पेशेंट्स को ले गया है और कुछ सिविल उस्पिटल में ले गया हाथसे को रेकर जनसंबगमती PC शर्मा ने कहा कि घटना दुर्भागयपूर ने घायलों के इला माली करते हैं दुर्भाग के पूर्णा इसकी पूरी जांच होना चाहिए और मैं सुखता हूं को रेलवे भाग भी इसकी जांच करा है और यह बात भूपाल क्रेक्टर और कमिशनर से बात करेंगे इस प्रसाशनिक तौर पे इसकी जांच हो और जित्ते लोग इसमें घाय को लेकर कहा कि मोदी सरकार की महगाई को लेकर जो नीती बनी है वो सही नहीं है महगाई की दर बढ़ी हुई है और और द्योगिक उत्पाद में गिरा वटाई है जिसकी वज़़ा से महगाई आती है तो बेरुजगारी बढ़ती है मध्य प्रदेश साशंग के जन संपर्गमंती पीची शर्मा ने महगाई को लेकर बयान देते हुए कहा कि महगाई की दर्साथ दसमलो पांच परसेंट हो चुकी है और जब इस तरह की महगाई आती है तो बेरोजगारी बढ़ती है और दियोद्गी की उतपाद में देने की सरकार ने योजना बनाई है अब वैद कालोनियों को वैद करने का भी प्रस्तावाया है अगर दस फिस्दी भी मकान बने मिलेंगे तो उन कालोनियों को वैद किया जाएगा शर्मा ने अतिती विद्वानों को लेकर कहा कि अतिती विद्वानों की हर सप्ताह काउं 9% पर है और जोगी उत्वादन में पाइंट 3% की गिरावट आ गई है जो इसमें गिरावट आती है तो रोजगार जाते हैं जब महंगाई बढ़ती है तो रोजगार खतम होते हैं और ग्रहनियों पर सीदा सीदा का लाब परता है कुल मिलाकर मोधी सकार को बर देखा जाए चतारपूर के आसपास रेत का अवयत का रोबार जारी है जिस समय इलाके में रेत के खनन का काम बंद है तब भी सरेयाम रेत माफिया अपने काम को अंजाम दे रहे हैं प्रशाशन ने रेत के अवयत कारोबार में लगे दो दरजन ट्रेक्टर टॉल्यों को पकड़ा है चतारपूर में रेत के अवयत परिवहन पर बड़ी कारवाई की गई शहर के बीचों भी जवाहर रोड़ पर सड़क किनारे रेत से भरे दो दरजन ट्रेक्टर ट्रॉली खनिज विभाग और कोदवाली पूलिस की समय कारवाई में जब्त किये गए यह ट्रेक्टर रोजा चतारपूर में रेत के इसी जगर पर खड़े रहते थे फिर भी कभी किसी जवाबदार अधिकाय दें पर कारवाई नहीं की लेकिन अब लोगों की शिकायत के बाद इस अवयद रेत की कारवार प्रशाशन ने एक्शन लिया इन रेत से भरे ट्रेक्टरों के पास रेत के पिट पार्टक नहीं थे कमलना सरकार जहां एक और रेत माफिया मुत्त प्रदेश बनाने की बड़ी-बड़ी बाते करती है वही दूसरी और विगत कई महीनों से रेत माफिया पूरी तरह से प्रशाशन पर हावी नज़र आ रहे हैं रेत माफिया उने इस्थाने प्रशाशन से लेकर जिले के शीर्ष अधिकारियों से साठगाट कर धडलने से तमस नदी का सीना चलनी करते आ रहे हैं नायाब तेहसिलदार अवैद रूप से ले जाई जा रही रेत के ट्रेक्टर पकड़े तो प्रशाशन और रेत माफिया के बीच की नोटन की साफ नज़र आई रिवा जिले के जवा तेहसिल में से तमस नदी में मशीन और नाव लगा कर रेत माफिया इस्थानिये पुलिस प्रशाशन और राजस्व बिभाग के नाक के नीचे से परिवहन करते आ रहे हैं रेत के अवैद परिवहन की खबर दखल न्यूस चैनल पर प्रशावित हुई तो इस्थानिये प्रशाशन के हाथ पाव फूलने लगे और मजबूरन टमस नदी के किनारे नायाप तहसिलदार भुवनेश्वर मरावी ने घाट पर चमकर कारवाई करने की जहमत उठाई और मौके पर से वेज से लदे चाह ट्रकों को पकर लिया लेकिन उनका कायना है कि जब तक इम नहीं आए तर्शावित होगी नहीं लेंगे लेgiving वह भी बिना रेत से लदे ट्रैक्टरों को ठाने तक नहीं ले जाव सकते थे क्योंकि ट्रैक्टर ड्रावरों ने जान बूच का ट्रैक्टरों को नाले में फसा दिया इस सम्गर में जब नयव तहसील दार ने पुलिस प्रिशाशन से मदद मागी तो जबात धाना प्रभारी पवन लिजाकर पुलिस के सुपूर्ट कर दिया इस मामले में जहां एक और रेत माफियाओं से नाया प्तैसिलदार अकेले मुकाबला करते रहे वहीं दूसरी ओर जवात्थाना पुलिस मुखदर्शक बनी रही समय ब्रेक का है ब्रेक के बाद जल्द हासिर होंगे आप देखते रहिए दखल दखल प्राइड अवार्ट ट्वेंची ट्वेंटी दखल लियूस सम्मानित करता है उन हस्तियों को जो समाज में उधारन बने जिन्होंने देश और प्रदेश का गौरब बढ़ाया दखल प्राइड अवार्ट पे विशिष्ट अधिती होंगे टियास सिंग्देफ मंत्री स्वाक्त छतीस कर शाषन मुख्य अथिती पीसी शर्मा मंत्री जन्संपर मद्पदेश शाषन विशेश अथिती विजेन सिंग राट और मंत्री वाणे जिकर मद्पदेश शाषन दिली बिल्डिकॉन लिमिटेट, स्पॉंसर्ड बाइ, मांसरोवर ग्लोबल युनिवर्सिटी, एलन सीटी युनिवर्सिटी भोपार, चित्रांश बिल्डर, भार्तिय जीवन बीमानिगं, जिंदिगी के साथ भी, जिंदिगी के बाद भी, सेंट्रल बैंक ओफ इंडिया, मधुरम गुरुफ, माइडास एंग्लिश एकाडमी, सिध्धान्ता रेट ग्रॉस सुपर स्पेशलिटी भोपार, ग्वालियार स्मार्ट सिटी ब्रेक के बाद आपका स्वागत है, धान खरीदी के इंद्र, रिमारी में किसानों का अंशन जारी है, इस बीश तियोथर विधायक कश्याम लाल दिवेदी ने मुख्यमंत्री के मुख्य सचेव और खाध्य नागरिक आपूर्ती के आयुक्त से चर्चा कर किसानों की धान खरीदी किये जाने तथा जारी अंशन को तुड़वाने का अगरे किया है, इसके बाद रिवा आते ही कलेक्टर रिवा से चर्चा कर सीधे अंशन इस्थल रिमारी पहुचकर अंशनकारी मनोश शुकला से चर्चा किया है, अंशन इस्थल पर विधायक दिवेदी ने अपने खाने में अन खाते हैं या नहीं? हमारे अनदाता, किसान रात दिन मेहनत करके अपनी जमीन से अन उगाते हैं और उसी उपच को बेच कर अपनी घरेलू आवशकताओं की पूर्ती करते हैं, अगर उपच की हुई धान पेच ही नहीं पाएंगे तो आवशकताओं की पूर्ती कैसे कर पाएंगे? सबसे दुख की बात यह है कि जब रात के समय पूरी जनता शाशन और प्रशाशन गेहरी नीम में सोता है, उस समय कडाकी की ठंड में किसान खेत में पानी लगा रहा होता है, तब दूप में जलता है, तो केवल किसान गरश तड़क के साथ हो रही बारिश में अपनी जान को जोखे में डाल कर खेती करता है, तो केवल किसान एक भी वादा आज तक पूरा नहीं हुआ, मीडिया में अखवार में छपवा देते हैं, कैसे छपवाते हैं, इसलिए मुझे ये कहने में संकोच नहीं कि कमलनात की सरकार, किसान बिरोधी सर करकार है, मेरे बच्चों के भाग से मुझे भरोसा है कि मैं जिन्दार होंगा, मुझे कुछ होगा नहीं। के लिए पहल की जाएगी। इसमें अभी मेरी कलक्ट साथ से बात हुई है। उनको भी दुख है और भरपूर कोशिश अपने इस तर से वो लो कर रहे है। मेरी भी बात होती है, माननी प्रधाय की भी बात हुई। तो ये चर्चा राजशासन के पास में है, उनका अभी क्या नर्णा होगा, ये तत्काल होगा। लेकिन सभी जित्ती भी चर्चा हुई, संबिन्ना है, ये सभी जो है, मद्रधाय सासन के पास जा चुकी है। और हमारा प्रयास है कि इस केंद्र के साथ, जो अन्य केंद्रों खुलना चाहिए, वो भी खुले। ये जो 20 तारीक के बाद 31 को जो खुला था पोर्टर, उसमें ये वाद सही कुछ किसान रह गया है, सेस हैं, और कुछ केंद्रों में जहां पर पोर्टर नहीं खुल पाया था, वहां पर किसान अभी उनकी खरीदी सेस थी, जिसके बारे में जिला प्रसासन से लगातार बजलर तरी को जो फारिए जा रहा है, प्रति दीन चर्चाएं चो रही है और उस पर बूरी कोसिज करके उसको खुलवा लाकि खरीदी कराने का प्रेयास जिला को जाना रहा है, और को फौलकर अपक्र की रिपोर्ट जा रही है, जल भी किलेक्टर सावने ये बास वाट प मनचल ने एक महिला के साथ सरे आम छेड़चाड की और छेड़खानी से परेशान महिला ने जब शोर मचाया तो युवक भग गया महिला की शिकायत पर पुलिस ने इस युवक को गिरफतार कर लिया है सिंगरॉली के मॉर बाधाना छेटर के ग्राम करेला की एक महिला के साथ चिरखाली के मामने में पुलिस ने गंबीरता दिखाते हुए आरोपी यूवक को बिविन दाराओं के ताथ किरफतार कर नयाले में पेश किया ग्राम करेरा निवासी 31 वर्षिय महिला बाजार से खरीदारी कर अपने पती के साथ बापत लोट रही थी तभी उसी के गाउं के लालकुमार प्रजापती ने उसके सामने अश्लिल हरकते कर उसे अपनी और खीचने की कोशिश की यूवक की इस हरकत पर महिला ने शोर मचाया तो आरोपी यूवक वहां से फरार हो गया अपने साथ घटे तेज घटना की जनकारी पीडिता ने पती के साथ मोरवा थाने में दर्च करवाए मामले को गंभीरता से लेते हुए निरिक शक नागेंदर प्रताब सिंग ने मामला पंजीबत कर आरोपी लालकुमार प्रजापती को ग्राम करेला से ग्रफतार कर लिया है जश्पुर के जिला अस्पताल में बच्चे अब सुरक्षित नहीं है जिला चिकित साले के शिशुवाड से छे दिन के एक बच्चे की चोरी हो गई बच्चा चोरी की घटना से अस्पताल प्रशाशन ही नहीं पुलिस की भी नीन उड़ गई है काफी खोजबीन के बावजूद अभी तक बच्चा नहीं मिलवाया है पुलिस अब अस्पताल के CCTV फोटेज खगाल रही है जश्पूर में जिला चिकित साले में ही चच्चा बच्चा दोनों का इलाज चल रहा था एक अग्यात महिला ने अस्पताल के अंदर प्रवेश किया और सभी को चक्मा देते हुए बच्चे को लेकर गायब हो गई छे दिन के बच्चे के गायब होते ही जिला चिकित साले सहित जश्पूर में हड़कंप मच गया घटना के बाद मा का रोरो कर बुरा हाल है वहीं बच्चे को चुराने वाली महिला का बवब बच्चे की संदर में अभी तक कोई जानकारी नहीं मिली है CCTV फोटेज में एक महिला को बच्चे को ले जाते हुए देखा गया है पोलिस CCTV फोटेज खंगालते हुए बच्चे की तलाश में जुटी हुई है टीकमगड़ जिला जेल अक्सर विवादों में बना रहता है जेल में बंद विचारा धीन एक आरोपी की संदिक्द परिस्थितियों में मौत हो गई है कैदी के परिजनों का कहना है कि उनके बेटे पर बलातकार का जूटा आरोप लगाया गया था और उनके बेटे के दिहाई होने थी बेटे की मौत के बाद परिजनों ने सणख जाम कर दिया है ठीकमगड़ जिला जेल में कैदी की मौत से गुसा है परिजनों ने चक्का जाम कर दिया कैदी वीरेंद को दो महीने पहले बालातकार के आरोप में जेल में बंद किया गया था कैदी वीचारा धिन था जिसकी मौत ने जेल प्रशासन पर सवाल या निशान खड़ा कर दिया है हाल ही में इसी जेल से एक कैदी फरार हो गया था इसके बावजूद जेल प्रशासन ने इससे कोई सीख नहीं ली परिजनों का कहना है कि उनके बेटे पर जूठा आरोप लगया गया था पीरिता ने अपना बयान परट लिया था और उनके बेटे की आज रिहाई होने वाली थी विरेंद्र कोप पुलिस ने हॉस्पिटल में भरती कराया था जेल प्रशासन की लापरवाही की चलते उनके बेटे की जान चली गई परिजन जब अधिकारियों के समझाने पर भी चक्का जाम नहीं छोड़े तो पुलिस ने फोर्स बुला कर जाम हटवाया इस दौरान पुलिस और परिजनों की बीच विवाद की स्थिती बनी रही जब हमारे गहला पर इन इताइसे फोर्स या तो मैंने फोर्स देखा तो बोले जूट है कुछ नहीं मेरे दोरे में परिस पहुंची है, तो प्रिस ने ए बोला, आप पॉर्न हो मेनकी मेन भूसकर माहू हो, और में बोले का मैं उसको पापा है मेनकी जाजी है, तो उसकर पूलाया, तो संति हिर्दाराम नगर में नेच्रोट पैथी कॉलेज की छात्राओं ने योग और प्राकर्तिक चिकित्सा को मैडिकल बिल में शामिल करने के लिए रैली निकाली चात्राओं और शिक्षिकों ने इसके लिए मौन प्रदशन किया योग और प्राक्तिक चिकित्सा को प्रस्ताविद मेडिसिन बिल में शामिल करने की मांग को लेकर चात्र चात्राओं और शिक्षिकों ने संद अगर में मौन प्रदशन किया प्राक्तिक चिकिस्ता कोर्स कर रहे चात्र हाथों में तक्ती लेकर कॉलेज परिशार में कत्रिस हुए विद्यातियों ने प्रतर्शन के माध्यम से केन सरकार को योग एवं प्राक्तिक चिकिस्ता को शामिल करने की मांगी की डारेक्टर हीरो क्यान चांदानी एवं प्राचार डाक्टर हिमाशू शर्मा के अनुसार प्रस्तावित बिल में आरवेदिक यूनानी आधी पद्धतियों को शामिल किया गया है लेकिन योग एवं प्राक्तिक चिकिस्ता को शामिल नहीं किया गया है जबकि प्राक्तिक चिकिस्ता तेजी से लोगप्री हो रही है मोटापा, शुगर, हड़ी रोग एवं चर्म रोग आदी में प्राक्तिक चिकिस्ता काफी कारगर है विदेशों में भी योग एवन प्राक्टिक चिकिस्ता लोगप्री हो रही है यह बिना दवाई और किसी भी दुस प्रभाव से मुक्त सस्ति सरल और सुलब चिकिस्ता प्रद्धती है हम आज के दिन एक शांती पूरव प्रदर्शन कर रहे हैं यह एक आंदोलन भी है जो पूरे देशवर में करीवन 42 कॉलिजिस के दौरा करीवन 10,000 बच्चे इसमें भाग ले रहे हैं पंदरा राज्यों में आज के दिन जो है सभी जगा पे एक शांती पूरव की आंदोलन उपवास और मौन रखा गया है कहीं सिरफ एक ही कारण है कि योग और प्रकरति की चिकित्सा को जब नरेंदर भाई मोदी जी आये 2014 में एतनी प्रात्मिक्ता दी गई और आज इसी चीज़ को इस regulation से जो National Bill on Indian System of Medicine है 2019 है इससे बाहर रखा गया कहीं न कहीं एक drawback कह सकते हैं कि आपने जो है एक चिकित्सा पदिती को जो है पीछा रख रहे हैं जो कि हमारे संस्कृति का भी भाग है से हम रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि हमारे नाच्रोपिती और योगा जो system of medicine है उसको include किया जाए NSISM Bill में और इसके लिए हमने आम मौन उप्वास और यह रखाया कि इसको include किया जाए इस bulletin में फिलहाल इतना ही आप देखते रहे हैं दखल आपके हाथ में दखल प्राइड अवार्ट 2020 दखल लियूस सम्मानित करता है उन हस्तियों को जो समाज में उधारन बने जिन्होंने देश और प्रदेश का गौरव बढ़ाया दखल प्राइड अवार्ट बे विशिष्ट आधिती होंगे टेयास सिंग्डेफ मंत्री स्वाक्त छतीसकर शाषन मुख्य आथिती पीसी शर्मा मंत्री जन्संपर्ग मद्पदेश शाषन विशेश अचिती विजेन सिंग राट और मंत्री वाणे जिकर मद्पदेश 16 फर्वरी 2020 शाम साड़े पांच बजे तखल प्राइड अवार्ट पॉवर्ट बाई दिली बिल्डिकॉन लिमिटेट स्पांसर बाई मांसरोवर ग्लोबल यूनिवर्सिटी एलन सीटी यूनिवर्सिटी भोपार चित्रांश बिल्डर भार्तिय जीवन बीमानिकंद सिंद बंक आप इंडिया मधुरम गूर्व माइड एंग्लिश एकाडमी सिद्धान्ता रेट क्रॉप सुपर स्पेशलिटी भोपार ग्ल्यार स्मार्ट इटी आप देख रहे हैं दखल्यूल